हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरी वीडियो में फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि फंक्शन को as a event handler React 19 के अंदर कैसे यूज़ किया जाता है। लास्ट वीडियो में हमने ये कंपोनेंट यूज़ किया था, तो हो सकता है कि बाद में आपको इसकी ज़रूरत पड़े जब मैं इसे गिटहब पर डालूंगा। तो उसके लिए मैं एक अलग से एक फोल्डर बना रहा हूँ इसके अंदर, जिसमें मैं सारे ऐप कंपोनेंट होगा उसको रख दूंगा। तो यहाँ पे मैं ऐप कंपोनेंट बना रहा हूँ इसको। तो यहाँ पे कुछ होगा नहीं, बट यहाँ पे ये जो ऐप वाली फाइलें हैं, इस ऐप वाले जो मैंने यहाँ चेंजेस किए हैं इसको मैं प्रॉप्स ऐप के नाम से सेव कर दूंगा, ताकि आगे चल के यहाँ पे पता लग जाए आपको कि गिटहब पे की कौन सा कोड है, क्योंकि इस ऐप फोल्डर में बहुत सारे चेंजेस करने पड़ेंगे आगे भी। तो जो ये चेंज किया है ये इसमें चला जाएगा। तो यहाँ पे कंपोनेंट बना देता हूँ, इसका नाम मैं रखता हूँ ऐप प्रॉप्स डॉट जे एस एक्स, और जो कोडिंग इसके अंदर है वही कोडिंग उसके अंदर कॉपी कर देते हैं और इसको यहाँ से बंद कर देते हैं। इसका कोई ज़रूरत अब है नहीं। और ये जो है इसके अंदर मॉडिफाई कर लेते हैं अपनी चीज़ें, इसके अंदर कुछ लगाने की ज़रूरत अब है नहीं, तो ये सब हटा देता हूँ ताकि इवेंट हैंडलिंग के बारे में हम पढ़ सकें इसके अंदर। तो फिर से ये नया हो गया और इस तरह से आपको दिखाई देगा। अब इसके अंदर हम इवेंट हैंडलिंग के बारे में जानेंगे। इवेंट हैंडलिंग फंक्शन के द्वारा कैसे करते हैं इसके अंदर, उस पर ध्यान देंगे। उसके लिए एक फंक्शन बना लेते हैं, पहले एक बटन बना लेते हैं यहीं पे, यहाँ से थोड़ा आइडिया हो जाएगा आपको ऐप के अंदर ही। तो मैंने यहाँ पे एक बटन बनाया और इसका हमने इस तरह से रख दिया इसमें शो मैसेज इस तरह से। और ये जो बटन है ये देखने में आपको ऐसा लगेगा, बटन जैसा लग नहीं रहा। तो इसको बटन जैसा लगाने के लिए क्लास नेम ले लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे बॉर्डर लगा देते हैं, बॉर्डर टू चेक करते हैं, ये बॉर्डर आ गया इसका थोड़ा सा। और इस बॉर्डर का जो कलर है वो रेड कर देते हैं इस तरह से, और थोड़ा सा पैडिंग दे देते हैं इसके अंदर इस तरह से। थोड़ा सा बटन जैसा लगने लगा, इसको राउंड कर देते हैं इस तरह से, तो ये बटन जैसा लगने लगा। ये सब टेलविंड सी एस एस है, आप टेलविंड यूज़ करेंगे तो इस तरह से आपको समझ में आ जाएगा टेलविंड के अंदर। तो हमने बटन बना दिया। अब इस बटन के अंदर हमें इवेंट फायर करना है। ध्यान रखना कि एक फंक्शन है वो बनाएंगे। तो हमने एक फंक्शन बनाया यहाँ पे, हमने कहा कॉन्स्ट और हमने कहा यहाँ पे शो मैसेज, ये हमारा एक फंक्शन है। अब ध्यान से देखते रहना, इसमें बहुत सारे चेंजेस करूंगा। तो यहाँ पे हमने एक अलर्ट डिस्प्ले कर दिया और यहाँ पे कर रहे हैं welcome to React J S nineteen event handling. इस तरह से हम मैसेज यहाँ पे पास कर रहे हैं। अब ध्यान देना कि यहाँ पे हमें बटन के अंदर एक इवेंट डालना पड़ेगा ऑन क्लिक, आपको पता भी होगा यही होता है ऑन क्लिक। अब इसके अंदर हमें ये फंक्शन पास करना है, लेकिन पास करने का तरीका है, यहाँ पे हम शो एम एस जी और ऐसे पास नहीं करेंगे, क्योंकि ये एक नॉर्मल फंक्शन नहीं है, ये एक Event Handler है। मतलब जब आप इवेंट फायर करेंगे तो ये आपके इवेंट को हैंडल करेगा। तो ये ऑन क्लिक इवेंट है, जैसे क्लिक करेंगे तो जैसे ये आपको दिख रहा है कि भाई ये फंक्शन है, तो ये फंक्शन नहीं है। आप देखेंगे तो यहाँ पे अपने आप फायर हो रहा है। अब देखो फायर होता चला जाएगा और ये बंद नहीं होगा, ये आपकी एप्लीकेशन को प्रॉब्लम में डाल देगा। क्यों? क्योंकि आपने इसको कॉल कराया, इसको कॉल नहीं कराना था, इसका एड्रेस पास करना था। यहाँ पे इस फंक्शन का एड्रेस आपको पास करना है ऐसे। अब मैं इसको रिफ्रेश जब करूंगा तो ये हट जाएगा और जब मैं क्लिक करूंगा तभी आएगा, क्योंकि ये जो फंक्शन है ये इवेंट हैंडलर का काम तब करेगा जब हम यहाँ पे इवेंट के अंदर इसका एड्रेस पास करेंगे। तो इसका रेफरेंस हमने यहाँ पे पास कर दिया, जब जरूरत पड़ेगी क्लिक करेगा इस रेफरेंस से आ जाएगा। लेकिन अगर आपने फंक्शन कॉल किया तो बार बार ये रेंडर होता रहेगा, आपको क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप चलता रहेगा। तो आपको कोई वायरस टाइप का बनाना है, किसी को परेशान करना है तो आप ऐसे बना सकते हो, बार बार आपका पॉपअप आता चला जाएगा और आपके एप्लीकेशन में जो यूजर है उसको परेशान करता रहेगा। लेकिन इवेंट के लिए आपको ऐसा करना है, ध्यान रखना है। अब ये हमने इवेंट बना दिया, फायर हो गया और ये आराम से काम भी कर रहा है। अब यहाँ पे क्वेश्चन राइज होता है कि भाई इवेंट इतना आसान है, हो गया काम, लेकिन अगर ये जो मैसेज है, ये मैसेज अगर मुझे एज ए फंक्शन के अंदर यहाँ पे पास करना हो, मतलब मैंने यहाँ पे कहा एम एस जी और इस मैसेज को मुझे यहाँ पे डिस्प्ले करना है और इसके अंदर जो वैल्यू है ये वाली, इसको कट कर लेता हूँ, ये मेरी जो है सपोज करो ये यहाँ पर किसी वेरिएबल में है ऐसे, तो मुझे इस वेरिएबल से उठा के इस वैल्यू को फंक्शन में पास करना है यहाँ पे। अब प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं इसको ऐसे पास करता हूँ और इसको मैंने ऐसे कर दिया यहाँ पे, तो सब कुछ तो ठीक हो जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम वही है कि बार बार आता रहेगा क्योंकि हम इसे कॉल तो करा नहीं सकते ऐसे। तो ऐसा क्या करें जिससे ये जो पैरामीटर्स हैं वो भी चले जाएं इसके अंदर और इवेंट भी फायर हो जाए। अब ध्यान रखिएगा कि अगर इस फंक्शन में कोई पैरामीटर पास करना है तो इस फंक्शन को एज ए इवेंट यूज नहीं कर सकते, ये फंक्शन इवेंट हैंडलर का काम नहीं करेगा क्योंकि इसके अंदर पैरामीटर पास हो रहा है। लेकिन इसको कॉल कराने के लिए यहाँ पे एक एरो फंक्शन आप इस तरह से डाल देंगे और ये एरो फंक्शन अपने अंदर इस फंक्शन को कॉल करा लेगा। और सिंपल सा एरो फंक्शन सबको आता होगा। अब ये जो एरो फंक्शन है इसका रेफरेंस हमने इवेंट ऑन क्लिक को पास कर दिया, तो जब भी क्लिक करेंगे तो इस एरो फंक्शन का रेफरेंस के थ्रू ये कॉल हो जाएगा और अपने अंदर ये इस वाले को कॉल करा लेगा। तो ध्यान रखना कि जब आप पैरामीटर पास कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा जब आप पैरामीटर पास कर रहे हैं किसी फंक्शन के अंदर तो वो फंक्शन इवेंट हैंडलर नहीं हो सकता, उसे इवेंट हैंडलर की तरह यूज नहीं कर सकते, उसे एज ए फंक्शन ही कॉल कराना पड़ेगा। इसलिए हमें इसे किसी एरो फंक्शन के अंदर कॉल कराना पड़ेगा या किसी अदर फंक्शन के अंदर कॉल कराना पड़ेगा जो इवेंट का काम करेगा। अब आपको लग रहा है कि भाई एरो फंक्शन समझ में नहीं आ रहा, तो आप यहाँ पे कोई और फंक्शन बना सकते हैं। जैसे मैंने कहा यहाँ पे कि डिस्प्ले मैसेज ऐसे बनाया मैंने इसको, नॉर्मल फंक्शन है, मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ, ठीक है जी। और इस फंक्शन के अंदर यहाँ पे फंक्शन कीवर्ड लिखना पड़ेगा क्योंकि मुझे अगर फंक्शन बनाना है नॉर्मल वाला, ठीक है जी। और यहाँ पे मैंने इसको कॉल करा लिया ऐसे करके, कॉपी और यहाँ पे पेस्ट कर लिया, तो ये मैसेज यहाँ पे पास कर दिया। और यहाँ पे मैं डिस्प्ले मैसेज को पास कर दूंगा इस तरह से एड्रेस के साथ, तो भी यही काम होगा, कुछ अलग नहीं होने वाला। मैंने क्लिक किया तो देखो चल गया, तो भी यही काम हो रहा है। बट इतना काम करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि इससे बिना मतलब के आपका प्रोग्राम में डिफिकल्टी बढ़ेगी, आपको समझने में दिक्कत आएगी और जो मैच्योरिटी है वो आपके दिखेगी नहीं। तो बेटर है कि आप उसे यहाँ पे एरो फंक्शन बनाएं जो सिंपल होता है बहुत, और यहाँ पे शो मैसेज को डाल के यहाँ पे मैसेज पास कर दें, सिंपल सा है। ये फंक्शन हो गया जो एनोनिमस फंक्शन का काम कर रहा है एरो फंक्शन, और इसके अंदर हमने फंक्शन कॉल करा लिया। तो इवेंट हैंडलिंग के अंदर ये दो चीजें मेन है कि इवेंट कैसे कॉल कराना है, अगर कोई पैरामीटर नहीं है फंक्शन में तो ये फंक्शन ही इवेंट हैंडलर का काम कर देगा, लेकिन अगर पैरामीटर है तो फिर आपको कोई एरो फंक्शन बनाना है और उसके अंदर इसको कॉल कराना है, फिर ये फंक्शन नॉर्मल फंक्शन ही रहेगा, ये इवेंट हैंडलर नहीं बन सकता। इवेंट हैंडलर सिर्फ वही फंक्शन बनेगा जो यहाँ पे रेफरेंस की तरह पास किया जाएगा, ना कि फंक्शन कॉल करने की तरह से। तो ये हमने देखा इवेंट हैंडलिंग के अंदर। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो इवेंट हैंडलर है, जो हम इवेंट हैंडलिंग यहाँ पे कर रहे हैं इस तरह से, ये तो क्या इस फंक्शन को एज ए पैरामीटर पास कर सकते हैं दूसरे कंपोनेंट के अंदर? क्योंकि यहाँ तो मैंने ये बटन यहाँ पे बना दिया, लेकिन ये बटन अगर किसी कंपोनेंट के अंदर है और मेरा डेटा यहाँ पर है, तो क्या हम इस डेटा को दूसरे कंपोनेंट में पूछा के और ये वाले फंक्शन को वहाँ पे कॉल करा सकते हैं? तो वहाँ पे उस इवेंट को फायर कर सकते हैं दूसरे कंपोनेंट में। तो वो देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। उसके बाद देखेंगे कि मल्टीपल कंपोनेंट्स के अंदर इवेंट को पास करके कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जिसे बबलिंग ऑफ इवेंट बोला जाता है जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो ये दोनों चीज़ें अगले वाली वीडियोज़ में देखेंगे। अगली वाली दो वीडियोज़ होंगी, एक में इवेंट को कैसे पास करते हैं कंपोनेंट के अंदर और दूसरी वीडियो में मल्टीपल कंपोनेंट्स में कैसे पास करते हैं, ये सब चीज़ देखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।